SANSANI of India. Delhi police ने किन्नरों के एक ऐसे गैंग का भंडाफोड़ किया है जो लड़कियों की भेषभूषा में सुनसान जगाहों या घने जंगलों के पास खड़े होकर राह चलते लोगों को अश्लील इशारों से आकर्षित करके सुनसान जगाहों या घने जंगलों में ले जाकर लूट लिया करता था। गिरफ्तार किन्नरों की पहचान बयालीस वर्षीय रूबी, तीस वर्षीय रानी और बीस वर्षीय रवीना के रूप में हुई है। तीनों परगना पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं। यह गैंग सराय काले खां इलाके में एक्टिव था। यह गैंग लड़कियों के कपड़े पहनकर और लड़कियों जैसा मेकअप करके वारदातों को अंजाम देता था। इनकी गिरफ्तारी से लूट की तीन वारदातें सुलझ गई है। इनके पास से लूट के चार हजार पाँच सौ रुपये बरामद हुए हैं। थाना सनलाइट की सराय काले खां चौकी इलाके में लड़कियों के कपड़े पहनकर लूट करने वाले किन्नरों के गैंग ने दिल्ली पुलिस की नींद उड़ा रखी थी। दक्षिण पूर्व जिला डी सी पी एशा पांडेय ने बताया कि किन्नर गैंग ने सराय काले खां इलाके में दिसंबर माह में दो वारदातों को अंजाम दिया था। थाना सनलाइट कॉलोनी थाना प्रभारी विजय संसवाल की सुपरविजन व सराय काले खां चौकी इंचार्ज विष्णु दत्त के नेतृत्व में एस आई अरुण कुमार मामले की तफ्तीश में लगे हुए थे। दिसंबर माह में हुई वारदातों में पीड़ितों ने पुलिस कंट्रोल रूम में कॉल तो किया था, लेकिन जांच के दौरान सामने नहीं आए। पीड़ितों के सामने न आने के बावजूद थाना सनलाइट कॉलोनी पुलिस ने एफ I R संख्या पाँच सौ अट्ठावन बटा इक्कीस अंडर सेक्शन तीन सौ बानवे बटा चौंतीस व एफ I R संख्या पाँच सौ इकसठ बटा इक्कीस अंडर सेक्शन तीन सौ छप्पन, तीन सौ उन्यासी बटा चौंतीस में मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी थी। उस समय एस I Arun Kumar ने जांच के दौरान पीड़ितों से संपर्क करने की कोशिश की थी, लेकिन पीड़ितों ने जांच में सहयोग नहीं किया। एस I Arun Kumar ने किन्नर गैंग को दबोचने के लिए हर संभव कोशिश की थी, लेकिन पीड़ितों के सामने न आने से किन्नर गैंग की पहचान नहीं हो पाई थी। दक्षिण पूर्व जिला डी सी पी एशा पांडेय ने बताया कि दिनांक अठारह जनवरी दो हज़ार बाईस को सराय काले खां चौकी प्रभारी S I Vishnu Dutt, S I Arun Kumar, A S I Sunil Kumar, constable Sachin व महिला कांस्टेबल चंद्रप्रभा यमुना खादर इलाके में गश्त कर रहे थे। गश्त के दौरान रोशन नाम का एक व्यक्ति उनके पास आया और बताया कि वह शोपोरजी श्रम शिविर जा रहा था। तभी लड़कियों के कपड़े पहने तीन किन्नर उसके पास आए और मस्ती का लालच देकर उसे जंगल में ले गए और उससे चार हजार पाँच सौ रुपये लूट लिए। टीम तुरंत हरकत में आई और वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देश पर जंगल के अंदर छापेमारी की। शिकायतकर्ता भी टीम के साथ था। पुलिस टीम को जंगल के अंदर तीन किन्नर दिखाई दिए। पुलिस टीम को देखकर तीनों किन्नर भागने लगे। शिकायतकर्ता के इशारा करने पर पुलिस टीम ने दौड़कर तीनों किन्नरों को दबोच लिया। सरसरी तलाशी लेने पर उनके पास से लूटे हुए चार हजार पाँच सौ रुपये नकद बरामद हुए। पूछताछ में आरोपियों की पहचान बयालीस वर्षीय रूबी केयर ऑफ रूहुल अमीन, तीस वर्षीय रानी केयर ऑफ रूहुल अमीन व बीस वर्षीय रावीना केयर ऑफ रानी के रूप में हुई है। तीनों आरोपी परगना पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं। तीनों के खिलाफ थाना सनलाइट में एफ I R संख्या तिरासी बटा बाईस अंडर सेक्शन तीन सौ बानवे, चार सौ ग्यारह बटा चौंतीस के तहत मामला दर्ज कर पूछताछ की गई।
कड़ी पूछताछ में तीनों आरोपियों ने कबूल किया कि सराय काले खां इलाके में दिनसबर माह में हुई लूट की वारदातों को अंजाम भी इन्हीं लोगों ने दिया था। पूछताछ में आरोपियों ने यह भी बताया कि आजीविका कमाने के लिए इनके पास कोई काम धंधा नहीं है। शॉर्टकट रास्ते से पैसा कमाने के लिए यह लोग लड़की के कपड़े पहनकर व लड़कियों जैसा मेकअप करके सुनसान जगहों पर राह चलते लोगों को अश्लील इशारा करके जंगलों में ले जाकर लूट लेते थे। बयालीस वर्षीय रूबी केयर ऑफ रूहुल अमीन ने तीसरी कक्षा तक पढ़ाई की है और बेरोजगार है। तीस वर्षीय रानी केयर ऑफ रूहुल अमीन अनपढ़ और बेरोजगार है व बीस वर्षीय Ravina केयर ऑफ रानी ने पांचवीं कक्षा तक पढ़ाई की है। यह सभी परगना पश्चिम बंगाल के रहने वाले हैं। इनकी गिरफ्तारी से लूट की तीन वारदातें सुलझ गई हैं। SANSANI of India network. अपने आसपास होने वाले क्राइम से सजग रहने और क्राइम वीडियो देखने के लिए SANSANI of India YouTube channel को लाइक, शेयर और अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि हर क्राइम से आप रहें जागरूक।
कड़ी नजर, खरी खबर और सच दिखाने की हिम्मत, सच दिखाते हैं हम। SANSANI OF INDIA Hindi साप्ताहिक न्यूज़पेपर हर रविवार आपके द्वार, जो आप तक पहुंचाता है क्राइम से जुड़ी सभी खबरें सिर्फ पांच रुपए में।